नमस्कार दोस्तों, NIFTY चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कल समझाया था कि 10 एमा इंपॉर्टेंट हो सकता है, हालांकि पक्का नहीं था कि 10 एमा होगा या नहीं होगा, क्योंकि इसमें एक सस्पेंस था। सस्पेंस क्या था कि आज एक्सपायरी थी। एक्सपायरी में क्या होता है कि 41,500 पे कॉल राइटर बढ़ चुका था और फिर 41,300 से उसकी रिकवरी के बारे में सोचना ये काफ़ी मुश्किल बात है, क्योंकि प्रैक्टिकली जब हम ट्रेड करने जाते हैं तब इस चीज़ को उठाना मुश्किल हो जाता है। दूसरी बात ये थी कि तीन बजकर दस पंद्रह मिनट तक मार्केट बिल्कुल नहीं हिली, मार्केट वहीं पर घूमती रही और लास्ट में जाकर जो मूवमेंट आई, फिर जाकर मार्केट ने टर्न लिया एक तरह से, लगभग आप लगा लो दो पचास तीन बजे के आसपास। पर फिर भी जो मैंने कल बताया था, समझाया था और हमारी जो अजम्पशन थी कि टेन एमा से मार्केट रिकवर होनी चाहिए, और टेन एमा में एक बात और होती है कि टेन एमा काफ़ी तेज़ मूवमेंट करता है। वो क्यों? क्योंकि टेन एमा एक जगह पे नहीं ठहरता, क्योंकि वो कम दिनों की एवरेज होती है। तो जैसे जैसे मार्केट ट्रेड कर रही होती है तो ये ऊपर नीचे होता रहता है। कल मैंने जो दिया था वो 41,250 था, पर आज ये 41,300, मतलब जब मार्केट क्लोज हो रही थी ये आता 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 काफ़ी ऊपर आ गया। हालांकि एग्जैक्टली टेन एम तक ये टच नहीं किया इसने कि हाँ कि ये इसने टच कर दिया, क्योंकि कल जो मैंने लेवल दिया था वो 41,250 था, वहाँ पर उससे नीचे आना चाहिए था। पर स्टॉक मार्केट क्या करती है, उसको अजम्प्ट किया कि अब ये टेन एम यहाँ पर आ जाएगा, तो वहीं से इसने रिकवरी ले ली। मतलब काफ़ी मैथमेटिकली सी आज मार्केट चली है, मैथ जिसे कहते हैं अजम्पटिंग मैथ किया उन्होंने कि ये मानकर चले कि अगर मार्केट यहाँ पे ट्रेवल करती रहे तो टेन एम अपने आप ऊपर आ जाएगा। <laughs> तो वो कहाँ पे आ गया, पचास पॉइंट ऊपर, पचास पॉइंट पहले से ही रिकवरी आ गई। और जो लोग टेन एम के बारे में सोच रहे थे तो वो टेन एम हमें नहीं मिला। तो ये थोड़ी सी कन्फ्यूज़न ज़रूर आज रही। तो टेन एम में ये प्रॉब्लम होती है। हालांकि ट्वेंटी एम में इस तरह की प्रॉब्लम्स नहीं आती, क्योंकि ट्वेंटी एम ज़्यादा बड़े दिनों की एवरेज होती है तो वो उसी जगह पे खड़ा रहता है, वो ज़्यादा मूवमेंट नहीं आती। तो ये एक बड़ी मुश्किल आई इसमें टेन एम के मामले में bank NIFTY में। तो अब कल हमने करना क्या इस बारे में थोड़ा सा डाउट डिस्कस कर लेते हैं। देखिए मेन चीज़ क्या है, अब मेन चीज़ है U S C P I data. पिछली बार आया था 8.2, अब एस्टिमेट लगा है 8। और अब सवाल उठता है कि हमारी मार्केट किधर जाएगी। मार्केट जाएगी डाउ के अकॉर्डिंग। डाउ का भी टेन एम आई नज़दीक ही है। डाउ का टेन एम है thirty two thousand four hundred, और मैंने ये ग्रीन लाइन कब से लगाई है आपको पता ही है कि thirty two thousand four ninety Dow की एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो वहाँ से बार बार ये सपोर्ट लेके लगभग कल रात से ही वहीं पे सपोर्ट ले रहा है और बार बार वहीं पे घूम रहा है। तो 32,490 एक काफ़ी इसका इम्पोर्टेंट लेवल है। अब सवाल उठता है कि सीपीआई कितना कितना आए तो कितना कितना मार्केट चलेगी। तो अब नोट कर लीजिए। देखिए सीपीआई डाटा वैसे तो मैंने वीडियो सीपीआई डाटा के आने के बाद बनानी थी, पर हुआ कि क्या है कि यूएस की जो न्यूज़ आई है उनसे ये पता चला है कि सीपीआई डाटा थोड़ा डिले आएगा, एक डेढ़ घंटा या दो घंटे मतलब आ जाएगा। जैसे आमतौर पर ये छः बजे आता है, मैंने छः बजे के बाद ही बनाना शुरू किया है। अब कहा जा रहा है कि शायद सात बजे आए, शायद आठ बजे आए या ग्यारह बजे आए, तो इसलिए मैंने वीडियो बना ली क्योंकि फिर ज़्यादा लेट हो जाती और आप तक पहुँचते पहुँचते तो रात ही पड़ जाती, तो इसलिए हमने ये वीडियो बना ली ताकि आपको लेवल पता चल चल जाए। हाँ, मैं सीपीआई के अकॉर्डिंग ही आपको लेवल दे रहा हूँ आज। तो सीपीआई मान लीजिए हम दो तीन चीज़ें ले लेते हैं। मान लीजिए सीपीआई सबसे पहले नंबर एक साढ़े आठ आया, मतलब आठ पॉइंट दो से ज़्यादा आया, फिर फिर तो क्लियर है कि मार्केट बहुत बुरी तरह गिरेगी। फिर ये टेन एम आर टूट जाएगा, अगर इसका ये टेन एम आर टूट गया तो हमारे भी टेन एम आर टूट जाएंगे, तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। और फिर मार्केट के हमें नीचे के लेवल मिलेंगे, तो इसलिए ये टेन एम आर एक सपोर्ट का काम करेगा, डाउ फ्यूचर का भी और हमारा भी। नंबर दो, नंबर दो क्या है कि मान लीजिए आठ परसेंट से आठ पॉइंट दो, अब ये आठ पॉइंट दो था पिछली बार और उस अगर आया आठ पॉइंट एक तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगी। कंफ्यूजन क्या कि हाँ जी पहले से तो कम आया, पर एस्टिमेट के हिसाब से देखने वाले कहेंगे कि एस्टिमेट से ज़्यादा आया है, तो इसका मतलब महंगाई बढ़ी है। तो इस तरह से एक कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगी और उसकी वजह से भी मार्केट गिर भी सकती है, फ्लैट भी हो सकती है और ऊपर भी हो सकती है। ये कोई नहीं बता सकता फिर आठ पॉइंट एक आने पे कि क्या होगा। हाँ, उसके हिसाब से लेवल्स मैं आपको ज़रूर बता दूंगा कि आठ पॉइंट एक आया, आठ पॉइंट एक आने पे हमने जस्ट अपने लेवल देखने, वो मैं आपको दिखा दूंगा, बताऊंगा अभी। नंबर तीन, अगर ये यूएस सीपीआई डाटा आठ परसेंट से नीचे आया तो झूम के रैली आएगी और ये आपको अगर डाउ फ्यूचर रातों रात ये सारे लेवल क्रॉस करके यहाँ पे घूमता हुआ नजर आने लगे तो कोई बड़ी बात नहीं है। पर सवाल ये है कि क्या ऐसा होगा? ये तो एक अब सपना सा लगता है कि एस्टीमेट से भी कम आ जाए यूएस सीपीआई डाटा। तो देखते हैं ये सपना पूरा होता है या नहीं। अगर हो गया तो आप ये समझ लेना कि हमारे भी फिर हाई इक्कीस बाईस हज़ार NIFTY का लगेगा और bank NIFTY भी पचास हज़ार की ओर जाएगी। अब देखते हैं क्या होता है। ये जो मैंने इक्कीस बाईस हज़ार या पचास हज़ार बोला, ये किसी कहीं इंट्राडे नहीं लगेगा, मतलब लॉन्ग टर्म में तीन चार पाँच महीनों में ये मार्केट धीरे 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 करके वहाँ तक चली जाएगी। तो आइए अब हम आते हैं अपनी मार्केट पर, जिसका आपको इंतजार है कि कौन कौन से लेवल होने चाहिए। देखिए देखिए ये ऐसा है कि 41,313 पर 10 एम आ चुका है, तो आपने 41,300 तक कोई भी डिप आए बाय करना है और नीचे स्टॉप लॉस लगाना है 41,200। ये वो कंडीशन है कि जब यूएस सीपीआई डाटा 8.2 से ज़्यादा आए। तो उसमें क्या होगा कि हमारा ये 10 एमआ टूटेगा और 41,200 टूट जाएगा। तो ये वो कंडीशन है कि इकतालीस दो सौ टूटेगा। अगर इकतालीस दो सौ टूटा तो आपने पुट ले लेनी है 41,500 की 41,500 के स्टॉप लॉस के साथ। जो ज़्यादा डिफेंसिव खेलना चाहते हैं तो 41,350 का ही स्टॉप लॉस रख लेना, बस डेढ़ सौ पॉइंट का। और नीचे की ओर जो टारगेट मिलेंगे 41,147, 41,022, 40,862, मतलब नीचे जाकर ये कहाँ गिरेगी bank NIFTY 20 एम पे जाकर। और 20 एम से आपको पता ही है, मैंने कई बार समझाया हुआ कि 20 एम एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल होता है स्टॉक मार्केट का, तो यहाँ से सपोर्ट मार्केट को जरूर मिलती है। आज पॉइंटों से ज़्यादा है कि हमारे एक भाई हैं जो बार बार पूछते रहते हैं कि पॉइंट हैं या रुपये हैं। देखिए मैं आपको समझाता हूँ, चक्कर क्या है, इसको हम रुपयों में गिन नहीं सकते। मान लीजिए मैं आपको आपको एग्जांपल देता हूँ कि मैंने कह दिया 41,678 के ऊपर टारगेट है 41,780 और नीचे स्टॉप लॉस है 41,500, मतलब नीचे की ओर 178 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस हो गया, ऊपर जो टारगेट आएंगे 100 पॉइंट हो गए 41,780। तो ये पॉइंट गिने जाते हैं, इसको हम रुपयों में क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि हर एक ने अपने अपने हिसाब से कॉल लेनी है, कोई महंगी लेगा कोई सस्ती लेगा। जितनी इन the money call होती है वो महंगी होती है। इन the money call किसे कहते हैं? जैसे 41,678 के ऊपर हम कोई भी कॉल हम 41,500 की, 400 की, 300 की, 200 की या 41,000 की लेंगे तो वो होगी इन the money call. और अगर हम आउट ऑफ मनी कॉल लेते हैं 41,800, 900, 42, 2000 की, तो वो होगी आउट ऑफ मनी कॉल। अब इनकी मूवमेंट भी अलग अलग होती है क्योंकि इनका डेल्टा अलग अलग होता है। डेल्टा मीन्स क्या होता है कि मान लीजिए अगर bank NIFTY 100 पॉइंट ऊपर बढ़े तो इन the money call ज़्यादातर क्या होती है, कोई तो अगर उसके 100 पॉइंट बढ़ेंगे तो उस कॉल के 50 पॉइंट बढ़ेंगे इन the money call के, या 60 पॉइंट बढ़ेंगे या 70 पॉइंट, ये डिपेंड करता है कि कितनी इन the money है। जैसे हम मान लो 41,000 की कॉल लेके बैठ जाएं 41,678 के ऊपर, मतलब 700 पॉइंट नीचे की कॉल हम लेकर बैठ जाएं तो उसका लगभग 80 टू 90 डेल्टा होगा। मतलब अगर 100 पॉइंट बढ़ेंगे तो उसके 70 से 80 पॉइंट बढ़ेंगे। और अगर हम 41,500 की कॉल ले लें जो कि बिल्कुल नज़दीक है 41,678 के ऊपर, तो हम सिर्फ 200 पॉइंट ही नीचे हैं, तो इसके सिर्फ 30 या 50 पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ बढ़ेंगे। और अगर आ, हम आउट ऑफ मनी कॉल ले लें, मान लो 41,800 की ले लें, तो उसके सिर्फ 100 पॉइंट उसके बढ़ेंगे तो उसके सिर्फ बढ़ेंगे 20 से 30 रुपये। तो इसलिए उसमें फिर काफ़ी कम रुपये बढ़ते हैं। आपने देखा होगा कई बार नीचे कमेंट में कहते हैं आपकी तो को टारगेट हिट हो गया, हमें तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ। असल में लोगों को पता नहीं होता इस चीज़ का वो क्या करते हैं लोग, एक सस्ती कॉल दूर की ले लेते हैं। मान लो कोई 42,000 की कॉल ले ले, मैं बात कर रहा हूँ forty one thousand six seventy eight के ऊपर कॉल बाय करनी है, मार्केट यहाँ से यहाँ चले जाएगी, पर 42,000 की कॉल को वो तो बहुत ऊपर है ना, आउट ऑफ मनी कॉल है, तो उसमें उसके सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा 3 या 4 या 5 रुपये बढ़ेंगे, उसके कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं आएगी। डिपेंड करता है डेल्टा पे और डिपेंड करता है मोमेंटम कितना स्ट्रॉन्ग है। अगर यहीं से मार्केट तेज भागने लगे, पूरी वर्ल्ड मार्केट भाग रही है, तो उस कॉल को भी, उस कॉल में भी पड़ जाएंगे पैसे, कोई 20 से 30। पर ये नहीं है कि 50 बढ़ जाए, 100 के पीछे 50 बढ़े या 100 के पीछे 80, ये इम्पॉसिबल है। जब तक forty one thousand, forty two thousand cross नहीं कर लेती bank NIFTY, तब तक उसमें उसका डेल्टा नहीं बढ़ेगा। तो ये चक्कर होता है। तो इसलिए हम सभी पॉइंट कहते हैं, हम रुपये नहीं कह सकते कि ये रुपये हो गए, हम पॉइंट में प्रॉफिट बताते हैं कि इतने पॉइंट का लॉस हो गया, इतने पॉइंट का प्रॉफिट हो गया। पॉइंट और रुपये डिफरेंट चीज़ है, डिपेंड करता है कि आपने कौन से कॉल ली है, इन द मनी भी कौन सी कॉल नीचे जाके ली है। तो ये हर एक की अलग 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 होती है, कोई कोई का कॉल लेता है, कोई कोई कॉल लेता है, तो इसलिए इसको इस तरह से देखा जाना चाहिए। तो आइए अब हम जो बात कर रहे थे कि अगर सीपीआई डाटा 8.2 से ऊपर आ गया तो मार्केट नेचुरली गिरेगी, तो आपने 41,200 के टूटने की वेट करनी है। उसका मतलब ये होता है क्योंकि हमारा मार्केट का मोमेंटम स्ट्रॉन्ग है, पर फिर भी हम देखेंगे कि क्या परफेक्ट लेवल टूटता है या नहीं, क्योंकि 10 एम से कहीं फिर से सपोर्ट ना ले ले तो 41,200 जैसे टूटेगा, 41,500 का स्टॉप लॉस, टारगेट 41,147, 41,022 और 40,862 के टारगेट आपको मिल जाएंगे। और जैसे ही यहाँ पे मार्केट आती है तो यहाँ से रिकवरी भी आएगी और फिर यहाँ से आपने 40,500 की कॉल बाय करनी है। देखिए मैं इन द मनी कॉल बोलता हूँ ना हमेशा, तो उसके साथ जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 40,000 आपने 750 का रख, तो मतलब यहाँ से लगभग लगभग सौ सवा सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस और ऊपर की ओर टारगेट 41,022। और मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ आप सबको, 41,147, 41,200, 41,248 और 41,313 आपको मिल सकता। अब मान लो बात आ गई काफ़ी गैप अप ओपनिंग की, या ये लगा लो कि 8% से नीचे आ गया सीपीआई डाटा, तो ये शर्त है कि पूरी पूरी मार्केट गैप अप खुलेगी। तो कौन सा गैप अप आपको बाय करना चाहिए? फिर आपको बाय करना चाहिए 42,050 के ऊपर का गैप अप आपने बाय करना है। 42,050 के ऊपर अगर, अ, bank NIFTY खुलती है तब आपने 42,000 की कॉल लेनी है, स्टॉप लॉस रखना है 41,950, जो कि पिछला रेजिस्टेंस है ना, तो ये आपका स्टॉप लॉस का काम करेगा 41,950। और यहाँ से आपको नॉन स्टॉप क्या मिलेंगे, forty one, two thousand two hundred और फोर सेवेंटी, फाइव फोर्टी में एक ज़बरदस्त रैली देखने को मिलेगी ऊपर की ओर। तो उसके, इसके भी ऊपर के लेवल मैं आपको बता सकता था, पर आज मैंने यहाँ पे लगाए नहीं है, जो कि मेरे दिमाग में ही है। तो बाकी मैं टेलीग्राम चैनल पर बता दूंगा, अगर इस तरह की कोई रैली बड़ी आई तो इसके ऊपर के कौन से लेवल होंगे तो वो मैं उसमें टेलीग्राम में बता दूंगा। नॉर्मली मान लो 8 पॉइंट से 8.2 के बीच सीपीआई डाटा रहता है, मतलब 8.1 आ गया तो फिर आपने सिर्फ यही देखना है कि अगर 41,680 के ऊपर bank NIFTY खुलती है तो आपने bank NIFTY को बाय करना है 41,500 की। देखिए मैं फिर से मैंने इन द मनी कॉल बोली, 41,500 की इन द मनी कॉल लेनी है और नीचे 41,450 का स्टॉप लॉस रखना है 41,680 के ऊपर बाय करने पर। हालांकि ये डिस्टेंस आपको काफ़ी ज़्यादा लगेगा 200-250 पॉइंट का, पर क्या करें, मजबूरी है। कारण क्या है कि 41,500 पर ज़बरदस्त पुट राइटिंग है, तो मैं आपको वो दिखा भी देता हूँ। ये देखिए 41,500 पर ये देखिए दस लाख अस्सी हज़ार, अभी कॉल राइटर ज़्यादा है और दस लाख सत्तावन हज़ार और पुट राइटर भी काफ़ी बराबर की टक्कर दे रहा है। और अगर ऊपर खुल गई तो आप यहाँ देखेंगे कि ज़बरदस्त पुट राइटिंग यहाँ पे आ जाएगी। तो उसको जंप करके मैंने बोला है कि 41,500 पर ज़बरदस्त पुट राइटिंग होगी। तो अच्छी बात है कि उसके नीचे ही हम स्टॉप लॉस रखें, क्योंकि ये पुट राइटर मार्केट को उसके नीचे आने नहीं दे। तो अब फिर से हम आते हैं इधर, इसके टारगेट क्या होंगे 41,680 के ऊपर 780, 840, 950, 42,000। ये 950 क्या है? प्रीवियस हाई, कौन से दिन का? 9 नवंबर का, अभी कल परसों का ही है ये हाई 41,950 जो कि आपका टारगेट रहेगा। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। मैंने सारा आपको समझा दिया है, इसमें अब कुछ नहीं बचा है। तो अब हम स्टॉक्स की तरफ आते हैं, उसके बाद चलते हैं NIFTY की ओर कि NIFTY में हमने क्या करना है। तो कल हमने जो तीन स्टॉक दिए थे उसमें दो स्टॉक दिए थे, सॉरी, एक तो था आईटीसी। आईटीसी को मैंने कहा था 350 तक कोई भी डिप आए बाय करना, तो ये एमा एक ऊपर निकल गया 352। ये देखिए 10 एमा बड़ा तंग करता है, ये एकदम से भाग जाता है चलती मार्केट में। तो 352 10 एमा से यहाँ सपोर्ट ले रही, तो ध्यान रखना कि जहाँ पे 10 एमा आ जाए तो वहाँ से बाय कर लिया करो। और फिर यहाँ पे अभी तो कोई ट्रेड नहीं बनी मेरे हिसाब से, 350 के पास मैंने किया था और 10 एमा क्योंकि ऊपर आ गया चलती मार्केट में, तो यहीं से बाइंग आ गई। दूसरा जो स्टॉक था वो था A U bank. A U bank में एग्जैक्टली 623 पर हमने बाय किया और 628 5 पॉइंट का ही इसमें प्रॉफिट हुआ। पर फिर भी जितनी गंदी मार्केट थी आज काफ़ी डाउन जा रही थी, तो उसकी उस हिसाब से काफ़ी अच्छा है, कोई बुराई नहीं है कि अगर 5 पॉइंट हमें मिल गए। तो कल के लिए जो तीन स्टॉक लेकर आए हैं, सबसे पहला तो है यूपीएल। देखिए यूपीएल बहुत अच्छा ब्रेकआउट दे रहा है, डबल बॉटम भी बनाया है, राउंडिंग पैटर्न भी ब्रेकआउट दे रहा है, तो इसको आप बाय कीजिए। जो लॉन्ग टर्म में इसे बाय करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। और टारगेट इसका जो लॉन्ग टर्म में निकल के आता है वो आपको साढ़े आठ सौ नौ सौ के आसपास के निकल के मिल जाएंगे। अब हम आते हैं इंट्राडे पे कि कल आपने कहाँ बाय करना है। तो सेवन फोर फिफ्टी तक कोई भी डिप आता है तो बाय कीजिए। सेवन फोर्टी फोर का आपका स्टॉप लॉस रहेगा टारगेट 767, 778, 790 और 804 तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। दूसरा जो स्टॉक है वो है अडानी पोर्ट। अडानी पोर्ट में देखिए बहुत बढ़िया राउंडिंग पैटर्न में ब्रेकआउट दिया है, पहले भी इसने दिया था, पहले भी मैंने दिया था इसको और यहाँ तक गया था, अब फिर से जा रहा है। तो 880 तक कोई भी डिप आए बाय कीजिए और नीचे स्टॉप लॉस मैं इसका लगाना भूल गया, अभी लगा देते हैं। तो आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा 867, 867 का स्टॉप लॉस रखना है और ऊपर टारगेट आपको 924 और 975 तक के मिल सकते। तीसरा जो स्टॉक है वो है बंधन बैंक। ये एक सेल कॉल है। इस, इसने क्या किया है, इसने देखिए एक तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट लेवल था 252 जो कि इसने तोड़ दिया। उससे यहाँ पर भी आपको याद होगा कि मैंने सेल कॉल दी थी और हमें 229 मिल गया था। अब इसने 229 भी तोड़ा है। ये 229 क्या है? ये है, ये देखिए 27 दिसंबर का लो और यहाँ से तेज रिकवरी आई थी और वो लेवल भी इसने तोड़ दिया है। तो two twenty nine rupees fifty पैसे यहीं से निकले हुए हैं। यहाँ तक कोई भी उछाल आए आपने सेल करना है। 236 के स्टॉप लॉस के साथ टारगेट 211, 201, 185, 173 और 164 तक के टारगेट आपको मिल सकते। तो आइए अब हम आते हैं निफ्टी पर कि हमने निफ्टी में अब क्या, तो निफ्टी में भी वैसे ही अगर तो 8.2 के ऊपर आ गया सीपीआई डाटा यूएस का तो मार्केट टूटेगी। 17,950 के नीचे आपने पुट बाय कर लेनी है, 17,950 के नीचे 18,000 की पुट बाय करनी है और 18,000 का स्टॉप लॉस रखना है क्योंकि 18,010 एम है तो वो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए नीचे की ओर। नीचे आपको टारगेट मिलेंगे 17,900 और 17,820। ये 820 क्या है, ये है 20 एम। तो यहाँ पर आप अगर आ जाए तो दोबारा से बाय कर लेना। स्टॉप लॉस रखना है 17,760 का और दोबारा से आपको मिल जाएगा 17,900, 950 और 18,000। तो ये था अगर सीपीआई डाटा ज़्यादा आ गया। अगर सीपीआई डाटा फ्लैट ही आ गया 8 पॉइंट से 8.2 के बीच में, तब आपने सिंपली 18,120 जो कि एक बड़े रेजिस्टेंस का काम करता है। आपको याद होगा कि पहले भी 110, 120 के ऊपर गया, तब मैंने कहा था कि हाँ अब मार्केट टेक्निकली स्ट्रॉन्ग है। अब फिर से मार्केट 18,120 के ऊपर ही टेक्निकली स्ट्रॉन्ग होगी। तो जैसे ही उसके ऊपर जाए तभी आपने कॉल बाय करनी है 18,000 की। स्टॉप लॉस आपको बड़ा रखना है अब इसमें स्टॉप लॉस रहेगा 17,950, सत्रह नौ सौ पचास, अठारह एक सौ बीस के ऊपर। क्यों? क्योंकि 18,000 पर ज़बरदस्त पुट राइटिंग होगी, अगर नहीं है तो हो जाएगी। ये देखिए, ये देखिए 18,000 पर 65 लाख पहले से ही पुट राइटर खड़ा है अपना पैर जमा के, तो 18,000 एक बहुत बढ़िया एक सपोर्ट का काम करेगा।
तो वापस आते हैं यहाँ पे 18,120 के ऊपर आपने कॉल बाय कर लेनी है और नीचे 17,950 का स्टॉप लॉस। कोई डिप आते हैं 18,000 पे तो और ऐड करके एवरेज कर लेना और अपने फिर बाद में वॉल्यूम घटा लेना एवरेज पे। और टारगेट रहेंगे क्या रहेंगे 18,180, 255। ये कहाँ से निकले हुए? ये 180 है, कौन सा? 2 नवंबर का हाई। और 250 क्या है? ये क्या है? 7 नवंबर का हाई। और 300 क्या है? ये क्या है? 9 नवंबर का हाई। तो मेरी पूरी कोशिश रहती है कि आपको समझ आए मार्केट की, तो इसलिए मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ ये चीज़ें कि कौन कहाँ ये केबल लेवल कैसे निकले हुए हैं। 18,180, 255, 18,300 के आपने आपके टारगेट रहेंगे और 350 आपका फाइनल टारगेट होना चाहिए, क्योंकि प्रीवियसली जो स्टॉक मार्केट का जो चार्ट है काफ़ी पीछे जाना पड़ेगा तो उसमें दिखाने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो 18,350 आपका फिर टारगेट होना चाहिए। अगर इसके ऊपर निकलती है तो फिर मैं आपको टेलीग्राम में बता दूं। तो ये थे ऊपर का भी, बीच में क्या होगा और नीचे का भी मैंने आपको बता दिया। डिप कौन सा बाय करना है, 18,000 तक का कोई भी डिप आए बाय करो 17,950 के स्टॉप लॉस के साथ। और आज भी 20-30 पॉइंट ही मिले हैं, कोई ज़्यादा पॉइंट नहीं मिले इस डिप को बाय करने पे। और कल फिर ट्राई कीजिए, हो सकता है ज़्यादा टाइम मिल जाए, क्योंकि स्टॉक मार्केट में हमें ट्राई जरूर करना चाहिए जहाँ पे पुट राइटिंग ज़बरदस्त हो रही हो। तो ये था हमारा complete trade setup Nifty, bank Nifty और तीनों स्टॉक्स का। अगर आपको हमारी मार्केट हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों का फ़ायदा हो सके और उन्हें भी इस स्टॉक मार्केट का ज्ञान हो सके। थैंक यू, धन्यवाद।